Hello my dear students, welcome to my channel alpha knowledge box. इस वीडियो में आज हम एनसीईआरटी कक्षा 6 हिंदी Malhar के पाठ 9 maiya mai nahi makhan khayo के एनसीईआरटी प्रश्न उत्तर को करने वाले हैं और ये वीडियो चैप्टर की पार्ट 2 वीडियो है। पार्ट 1 वीडियो को पाठ की व्याख्या के साथ सोच विचार के लिए तक डिस्कस किया था। अगर अभी तक आपने पार्ट 1 वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या फिर चैनल के प्लेलिस्ट class 6 hindi Malhar से आप इस वीडियो को देख सकते हैं। पार्ट 2 वीडियो को कविता की रचना से शुरू करेंगे। यहाँ पर पंक्ति लिखी है, भोर भयो गयन के पाछे मधुबन मोहे पठायो, चार पहर बंसी बट भटक्यो, सांझ परे घर आयो। चलिए देखते हैं यहाँ पर क्या कहा जा रहा है। इन पंक्तियों के अंतिम शब्दों को ध्यान से देखिए। पठायो और आयो दोनों शब्द की अंतिम ध्वनि एक जैसी है। इस विशेषता को तुक कहते हैं। और इस तरह के शब्द जिनके अंतिम अक्षर की ध्वनि एक जैसी हो, जैसे पठायो, आयो, यहाँ पर यो यो की ध्वनि निकल रही है, तो इस तरह के शब्दों को तुकांत शब्द कहते हैं। इस पूरे पद में प्रत्येक पंक्ति के अंतिम शब्द का तुक मिलता है। अनेक कवि अपनी रचना को प्रभावशाली बनाने के लिए तुक का उपयोग करते हैं। यहाँ पर सभी में यो यो निकल रहा है, जैसे पठायो, आयो, पायो, लपटायो, पतियायो, जायो, नचायो और लगायो। आपने अगर ध्यान दिया हो तो जिस कविता में, या ध्यान नहीं दिया हो तो जिस कविता में, भजन में या पद में पंक्तियों के अंतिम शब्द तुकांत शब्द होते हैं, वो सुनने में बहुत अच्छे लगते हैं। यही बात यहाँ पर कही जा रही है। अब यहाँ पर का प्रश्न दिया गया है। इस पाठ को एक बार फिर से पढ़िए और अपने अपने समूह में मिलकर इस पाठ की विशेषताओं की सूची बनाइए। जैसे इस पद की अंतिम पंक्ति में कवि ने अपना नाम भी दिया है आदि। इस पद की सबसे पहली विशेषता यह है कि हर पंक्ति में तुकांत शब्द जोड़े गए हैं, जिससे पद बहुत प्रभावशाली हो गया है, सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है। दूसरा, कवि ने कृष्ण की बाल लीला को बहुत ही बारीकी से सुंदर तरह से प्रस्तुत किया है, जिसमें कवि बता रहा है कि कृष्ण किस किस तरह से अपनी बात को मनवाने के लिए तर्क देते हैं और अंत में गुस्सा भी दिखाते हैं। और कवि ये भी बता रहा है कि माँ किस तरह से कृष्ण की मासूमियत भरी बातों से प्रभावित हो जाती है और बड़ी ही खूबसूरती से कवि ने अपना नाम भी अंतिम में जोड़ दिया है। उत्तर इस तरह से हो जाएगा। इस पद की सभी पंक्तियों के अंतिम शब्द एक जैसी ध्वनि वाले हैं, यथा जैसे खायो, पठायो, आयो, पायो, लपटायो, पतियायो, जायो, नचायो, लगायो। यह विशेषता तुक कहलाती है। इससे पाठक व श्रोता को कविता प्रभावशाली लगती है। कवि सूरदास जी ने बहुत बारीकी से जांच परख कर बाल सुलभ बातों को कविता के रूप में प्रस्तुत किया है या कविता का रूप दिया है। बालक अपनी बात को सिद्ध करने के लिए पहले वह तर्क देता है जो उसकी आयु व कद के अनुरूप होते हैं। वह अपना दोष दूसरों पर डालने का प्रयास करता है या प्रयत्न करता है। यदि फिर भी बात न बने तो नाराजगी दिखाता है। इन सब बातों का बखूबी का अर्थ है बहुत अच्छी तरह से वर्णन करते हुए कवि ने बहुत सुंदरता से अंतिम पंक्ति में अपना नाम भी दे दिया है। खा पर है, अपने समूह की सूची को कक्षा में सबके साथ साझा कीजिए। आपने यहाँ पर जो भी विशेषताएं लिखी हैं उसे आपको अपनी कक्षा में सबके सामने प्रस्तुत करना है, साझा करना है। अगली हेडिंग है अनुमान या कल्पना से। अपने समूह में मिलकर चर्चा कीजिए। पहला प्रश्न है, श्री कृष्ण अपनी माँ यशोदा को तर्क क्यों दे रहे होंगे? श्री कृष्ण अपनी माँ यशोदा को तर्क इसलिए दे रहे होंगे ताकि वो अपने आप को निर्दोष साबित कर सके कि उन्होंने माखन नहीं खाया है। आप इस तरह से चर्चा कर सकते हैं कि बच्चे नासमझ होते हुए भी इतने ज्ञानी अवश्य होते हैं कि अपनी बात को तर्क संगत साबित करते हुए कई तरह के बहाने बना सकें। इस पद में कृष्ण के बाल स्वरूप का चित्रण है। श्री कृष्ण भी छोटे बच्चे ही हैं, अतः स्वयं को निर्दोष साबित करने के लिए वे अपनी माँ यशोदा को तर्क देते हैं। खा प्रश्न है, जब माता यशोदा ने श्री कृष्ण को गले से लगा लिया तब क्या हुआ होगा? यहाँ पर कई बातें हो सकती हैं, जैसे जब माँ ने बेटे को गले लगाया होगा, श्री कृष्ण को गले लगाया होगा तो दोनों खुश हो गए होंगे। श्री कृष्ण चाहते होंगे कि उनकी माँ की नाराजगी दूर हो जाए। गले लगाने से दोनों की नाराजगी भी दूर हो गई होगी और जिस बात के लिए तर्क दिए जा रहे थे, बहस हो रही थी, वो बात भी खत्म हो गई होगी। आप चर्चा अपने ढंग से कर सकते हैं या फिर इस तरह से कर सकते हैं। जब माता यशोदा ने श्री कृष्ण को गले लगा लिया तब माँ बेटे प्रसन्नता से झूम उठे होंगे। यशोदा माता भी अपने पुत्र से नाराज नहीं रह सकती थी। श्री कृष्ण भी यह नहीं चाहते थे, वे भी माता यशोदा को हर्षित देखना चाहते थे। जिस बात को लेकर बहस चल रही थी वह बात भी समाप्त हो गई होगी। अगला है शब्दों के रूप। नीचे शब्दों से जुड़ी कुछ गतिविधियां दी गई हैं। इन्हें करने के लिए आप शब्दकोश, अपने शिक्षकों और साथियों की सहायता भी ले सकते हैं। पहली गतिविधि है भोर भयो गैयन के पाछे। इस पंक्ति में पाछे शब्द आया है, इसके लिए पीछे शब्द का उपयोग भी किया जाता है। इस पद में ऐसे कुछ और शब्द हैं जिन्हें आप कुछ अलग रूप से लिखते और बोलते होंगे। नीचे ऐसे ही कुछ अन्य शब्द दिए गए हैं, इन्हें आप जिस रूप में बोलते लिखते हैं उस प्रकार से लिखिए। यहाँ पर शब्द है पद में परे पड़े के लिए लिखा गया है, कछु कुछ के लिए लिखा गया है, छोटो छोटा के लिए लिखा गया है, लय लेना के लिए लिखा गया है, विधि विधि और प्रकार के लिए लिखा गया है, नहीं नहीं के लिए लिखा गया है, भोरी भोली के लिए लिखा गया है। सामान्यतः लोग इन शब्दों की जगह इन शब्दों का प्रयोग करते हैं और इन शब्दों की जगह इनका प्रयोग करते हैं। खा पर गतिविधि दी हुई है। पद में से कुछ शब्द चुनकर नीचे स्तंभ एक में दिए गए हैं और स्तंभ दो में उनके अर्थ दिए गए हैं। शब्दों का उनके सही अर्थों से मिलान कीजिए।
पहला शब्द है उपजी। उपज का मतलब होता है उपजना या उत्पन्न होना, इसे मिलाएंगे दो से। दूसरा है जानी, इसे मिलाएंगे जानकर या समझकर, तीसरे नंबर से। तीसरा है जायो, इसे मैच करेंगे आठ नंबर से, जन्मा। चौथे पर है जिए, इसका अर्थ होता है मन या जी, इसे मैच करेंगे सात नंबर से। पांच पर है पठायो, इसका अर्थ होता है भेजना या भेज दिया, इसे मिलाएंगे भेज दिया से। छः पर है पतियायो, इसे मैच करेंगे चार से, विश्वास किया या सच माना। अगला है बहियन। बहियन का अर्थ होता है बांह, हाथ या भुजा, इसे पाँच नंबर से मिलाएंगे। आठ पर है विधि, इसको मिलाएंगे छः नंबर से, प्रकार, भांति और रीति से। अगला है बेहसी, इसे मैच करेंगे एक नंबर से, मुस्कुराई या हंसी। अगला है भटकायो, इसे मैच करेंगे दस नंबर से, इधर उधर घूमना या भटका। अंतिम है लपटायो, इसका अर्थ होता है माला लगाया या पोता। अगली हेडिंग है वर्ण परिवर्तन। वर्ण का अर्थ है अक्षर। तू माता मन की अति भोरी, भोरी का अर्थ है भोली। यहाँ ला और रा वर्ण परस्पर बदल गए हैं। आपने ध्यान दिया होगा कि इस पद में कुछ और शब्दों में भी ला या ड़ा और रा में वर्ण परिवर्तन हुआ है। ऐसे शब्द चुनकर अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। कविता में दो जगह परे लिखा हुआ है और एक जगह भोरी लिखा हुआ है। यहाँ पर रे की जगह ड़े होगा और यहाँ पर री की जगह ली होगा। इस तरह से भोली की जगह भोरी लिखा गया है, पड़े की जगह परे लिखा गया है। यहाँ पर री की जगह ली होगा और रे की जगह ड़े होगा। अगला है पंक्ति से पंक्ति। नीचे स्तंभ एक में कुछ पंक्तियां दी गई हैं और स्तंभ दो में उनके भावार्थ दिए गए हैं। रेखा खींचकर सही मिलान कीजिए। इस तालिका की बात की जा रही है। स्तंभ एक में पंक्ति दी हुई है और स्तंभ दो में उनके अर्थ दिए हुए हैं, इन्हें आपस में मिलाना है। पहले नंबर पर पंक्ति है भोर भयो गयन के पाछे मधुबन मोहि पठायो, इसे मिलाएंगे चार नंबर से। सुबह होते ही गायों के पीछे मुझे मधुबन भेज दिया। दो नंबर पर है चार पहर बंसी बट भटक्यो सांझ परे घर आयो, इसे मिलाएंगे पाँच नंबर से। चार पहर बंसी बट में भटकने के बाद सांझ होने पर घर आया। तीसरे पर है मैं बालक बहियन को छोटो छीको के ही विधि पायो, इसे मिलाएंगे एक नंबर से। मैं छोटा बालक हूँ, मेरी बाहें छोटी हैं, मैं छीके तक कैसे पहुँच सकता हूँ। चौथे पर है ग्वाल बाल सब बैर परे हैं बर बस मुख लपटायो, इसे मिलाएंगे छः नंबर से। ये सब सखा मुझसे बैर रखते हैं, इन्होंने मक्खन हठपूर्वक मेरे मुख पर लिपटा दिया। पांच पर है तू माता मन की अति भोरी इनके कह पतियायो, इसे मिलाएंगे तीन नंबर से। माँ तुम मन की बड़ी भोली हो, इनकी बातों में आ गई हो। और अंतिम है जे तेरे कछु भेद उपज है जान परायो जानो, इसे मिलाएंगे दो नंबर से। तेरे हृदय में अवश्य कोई भेद है जो मुझे पराया समझ लिया। अगर आप इन पंक्तियों को ध्यान से पढ़ करके इन्हें मिलाएंगे तो इनके अर्थ भी आपको याद हो जाएंगे।
अगला है आपकी बात मैया मैं नहीं माखन खायो। यहाँ श्री कृष्ण अपनी माँ के सामने सिद्ध करने का प्रयास कर रहे हैं कि उन्होंने माखन नहीं खाया है। कभी-कभी हमें दूसरों के सामने सिद्ध करना पड़ जाता है कि यह कार्य हमने नहीं किया। क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है? कब, किसके सामने आपने अपनी बात सिद्ध करने के लिए कौन-कौन से तर्क दिए, उस घटना के बारे में बताइए। ये एक क्रियाकलाप है, इसे आप स्वयं अपनी कक्षा में बताइए। अगला है घर की वस्तुएं। यहाँ पर लिखा हुआ है मैं बालन बहियन को छोटू छीको के विधि पायो। श्री कृष्ण कह रहे हैं कि मैं छोटा सा बालक हूँ, मेरी बाहें भी छोटी हैं, मैं छीके को कैसे पा सकता हूँ। यहाँ पर छीकों को अंडरलाइन किया गया है, इसे आपको समझना है। ये है छीका। ये घर में प्रयोग होने वाली एक वस्तु है जिसे सैकड़ों वर्ष से भारत में उपयोग में लाया जा रहा है। पार्ट वन वीडियो में मैंने समझाया था कि छीका इसलिए होता है कि इसमें दूध, दही, मक्खन इस तरह की चीज़ें टांग दी जाएं जिससे बिल्ली कुत्ता इस तक ना पहुंच सके। इस तरह से इसका उपयोग घरों में दूध, दही, मक्खन को बिल्ली और कुत्तों से बचाने के लिए किया जाता है। चलिए देखते हैं नीचे क्या कहा गया है। नीचे कुछ और घरेलू वस्तुओं के चित्र दिए गए हैं, इन्हें आपके घर में क्या कहते हैं? चित्रों के नीचे लिखिए। यदि किसी चित्र को पहचानने में कठिनाई हो तो आप अपने शिक्षक, परिजनों या इंटरनेट की सहायता भी ले सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे घरेलू सामान दिए हुए हैं, इन्हें आपको पहचानना है और इनके नीचे नाम लिखना है। यहाँ पर पहला चित्र है घड़े का, दूसरा है स्त्री, इसे प्रेस भी कहते हैं, तीसरा है चौकी, चौथा है सिलाई मशीन, पांचवा है चारपाई, इसके चार पैर होते हैं इसलिए इसको चारपाई कहते हैं। अगला है मर्तबान, इसका प्रयोग अचार रखने के लिए किया जाता है। अगला है सूप, इसका प्रयोग अनाज से भूसा या हल्की चीज़ों को अलग करने के लिए किया जाता है। ये है सिल और ये है बट्टा, इसका प्रयोग मसाला पीसने के लिए किया जाता है। ये है जाता, इसका प्रयोग दाल को दलने के लिए किया जाता है, दो भागों में तोड़ने के लिए किया जाता है और उसकी भूसी को अलग करने के लिए किया जाता है। यह है पंखा, इसे बेना भी बोलते हैं। गांव वगैरह में लाइट बहुत कम होती है तो इसका प्रयोग हवा करने के लिए करते हैं। शहरों में भी कई जगहों पर इसका प्रयोग होता है। अगला है मथनी, इसका प्रयोग इस तरह से बिलौनी में किया जाता है, इसे बिलौनी कहते हैं। इसका प्रयोग दही से मक्खन और छाछ को अलग करने के लिए किया जाता है। इसके लिए इस मथनी को इस तरह से इसमें बांधा जाता है और आगे पीछे चलाया जाता है, जिससे मक्खन हल्की होने के कारण ऊपर आ जाता है और छाछ नीचे रह जाता है। इसे कई जगह पर चलनी और कई जगह पर छलनी कहा जाता है। इसका प्रयोग अनाज से मिट्टी के छोटे-छोटे कण या पत्थरों को अलग करने के लिए किया जाता है। ये है डलिया, इसका प्रयोग हरी सब्जी को रखने के लिए या फिर रोटी रखने के लिए किया जाता है। ये है ओखली, इसका प्रयोग मसालों को कूटने के लिए किया जाता है। और ये है बिलौनी।
आगे लिखा हुआ है, आप जानते ही हैं कि श्री कृष्ण को मक्खन बहुत पसंद था। दूध से दही मक्खन बनाया जाता है और मक्खन से घी बनाया जाता है। नीचे दूध से घी बनाने की प्रक्रिया संबंधी कुछ चित्र दिए गए हैं। अपने परिवार के सदस्यों, शिक्षकों और इंटरनेट आदि की सहायता से दूध से घी बनाने की प्रक्रिया लिखें। चित्र के अनुसार मैं प्रक्रिया बता दे रही हूँ, आप इसे लिख लीजिएगा। गाय चारा चरेगी, इसके बाद इसका दूध निकाला जाएगा। दूध को इस तरह से पकाया जाएगा, उबाला जाएगा। इसके बाद या तो दूध का दही बना के उसका घी निकाला जाएगा या डायरेक्ट दूध से भी घी बनाया जा सकता है। इस तरह से घी निकाला जाएगा। दूध को एक घड़े में डाल करके मथानी लगा करके, अभी हमने मथानी देखा था, इसे आगे पीछे घुमाया जाएगा जिससे मक्खन हल्के होने के कारण ऊपर आ जाएगा और छाछ नीचे बैठ जाएगी। इस तरह से ऊपर मक्खन और नीचे छाछ होगा। इसको धीरे धीरे करके मक्खन को निकाल लिया जाएगा। इसके बाद इसे पकाया जाएगा जिससे इस तरह से घी बन करके तैयार हो जाएगा। अगला है समय का माप, अर्थात समय को किस तरह से मापा जाता है। चार पहर बंसी बट भटकायो, सांझ परे घर आयो। यहाँ पर पहर और सांझ शब्द से समय को बताने की कोशिश की जा रही है। का पर है पहर और सांझ शब्दों का प्रयोग समय बताने के लिए किया जाता है। समय बताने के लिए और कौन कौन से शब्दों का प्रयोग किया जाता है। अपने समूह में मिलकर सूची बनाइए और कक्षा में साझा कीजिए। यहाँ पर संकेत दिए हुए हैं, कल, ऋतु, वर्ष, अब, पखवाड़ा, दशक, बेला, अवधि आदि। यहाँ पर समय से संबंधित संकेत दिए हुए हैं, इनके बारे में आपको बताना है। साथ ही पहर के बारे में, सांझ के बारे में और भी जो भी समय से संबंधित शब्द है उनके बारे में बताना है। जैसे आप यहाँ पर बताएंगे, एक दिन रात के 24 घंटे को 8 पहर में विभक्त किया गया है, बांटा गया है। दूसरा, दिन के चार पहर, दिन के चार पहर होते हैं। पहला पूर्वाह्न, दूसरा मध्याह्न, तीसरा अपराह्न और चौथा सायकाल। और रात के भी चार पहर होते हैं। पहला प्रदोष, दूसरा निशित, तीसरा त्रियामा और चौथा उषा। तीन घंटे का एक पहर होता है। चार यहाँ पर, चार यहाँ पर, इस तरह से आठ पहर होते हैं चौबीस घंटे में। कल आप सभी जानते हैं, आने वाला कल और बीता हुआ कल होता है। ऋतु, विभिन्न ऋतुएं हैं, जैसे ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु, शिशिर ऋतु और बसंत ऋतु। पखवाड़ा बोलते हैं पंद्रह दिन को, दशक बोलते हैं दस वर्ष को, बेला बोलते हैं समय को, अवधि बोलते हैं समय सीमा को और वर्ष बोलते हैं, आपको हिंदी में बताना है तीन सौ पैंसठ दिन को। अब यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है खा में, श्री कृष्ण के अनुसार वे कितने घंटे गाय चराते थे। भजन में इसके लिए पंक्ति दी हुई है, आप वहां से देख लीजिएगा। उत्तर मैं केवल बता दे रही हूँ, श्री कृष्ण के अनुसार वे चार पहर अर्थात बारह घंटे गाय चराते थे। गा पर प्रश्न है, मान लीजिए वे शाम को छह बजे गाय चराकर लौटे, वे सुबह कितने बजे गाय चराने के लिए घर से निकले होंगे। यहाँ पर बारह घंटे की बात हो रही है, इसलिए यदि श्री कृष्ण शाम को छह बजे गाय चराकर लौटते हैं तो वे सुबह छह बजे गाय चराने चले गए होंगे।
घा पर प्रश्न है, दोपहर का अर्थ है दोपहर का समय। यहाँ पर दोपहर दो और पहर को मिलकर के बना हुआ है। जब दूसरे पहर की समाप्ति होती है और तीसरे पहर का प्रारंभ होता है, यह लगभग 12 बजे का समय होता है जब सूर्य सिर पर आ जाता है। बताइए दिन के पहले पहर का प्रारंभ लगभग कितने बजे होगा? सुबह के छः बजे से नौ बजे तक पहला पहर होता है। इस तरह से दिन का पहला पहर सुबह छः बजे से नौ बजे तक होगा। अगला है हम सब विशेष हैं, इसे आप देख लीजिएगा। अर्थात यहाँ पर जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उसके उत्तर देने की कोशिश आप स्वयं करें। अंत में चलिए देखते हैं कि आज की पहेली में कौन सी पहेली पूछी गई है। दूध से मक्खन ही नहीं बल्कि और भी बहुत कुछ बनाया जाता है। नीचे दूध से बनने वाली कुछ वस्तुओं के चित्र दिए गए हैं। दी गई शब्द पहेली में उनके नाम के पहले अक्षर दिए गए हैं, नाम पूरा कीजिए। चित्र में दूध से बनी हुई यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें दिखाई गई हैं, जैसे ये मिठाई है, ये छाछ हो सकता है, ये दही हो सकता है, ये घी है, ये लस्सी है, ये पनीर है और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई गई हैं। चलिए देखते हैं कि पहेली में क्या पूछा गया है। ये पहेली है आपकी। यहाँ पर आपको दूध से बनने वाली चीज़ों के नाम भरने हैं। इस वर्ग पहेली को आप इस तरह से भरेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है खो, ये हो जाएगा खोया या खोवा। यहाँ पर है दा, ये हो जाएगा दही। यहाँ पर है माँ, ये हो जाएगा मलाई। ये है ला, यहाँ पर हो जाएगा लस्सी। यहाँ पर है पा, इससे बनेगा पनीर। फिर है छा, इससे बनेगा छाछ। अगला है मी, इससे बनेगा मिठाई। फिर है घी, घी ऐसा ही रहेगा। फिर है शा, इससे बनेगा शरबत। और अंत में है आ, इससे बनेगी आइसक्रीम। ये था पाठ का अंतिम प्रश्न। This is the end of video. Thanks for watching.